नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for public service commission में। फाइनली आरपीएससी वालों का जो इंतज़ार है वो ख़त्म हो गया है। आरपीएससी यानी कि राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा अब आरएएस 2024 का फ्रेश नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, कंप्लीट आरएएस के बारे में जानने वाले हैं, कितनी नंबर ऑफ वैकेंसी आई है, कि क्या क्या इसकी एलिजिबिलिटी रखी गई है, कितनी स्टेजेस में ये एग्ज़ाम होने वाला है। जो भी कोई फ्रेश बच्चा है जो पहली बार आरएएस का फॉर्म भरने वाला है वो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। डेफिनेटली आपको जो सारे डाउट्स हैं वो इस वीडियो के अंदर क्लियर कर दिए जाएंगे। सबसे पहले मैं बता देता हूँ आरएएस की इसके अंदर जो टोटल वैकेंसी है, आरएएस की टोटल 733 पदों पर जो है ये भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है। तो चलिए स्टार्टिंग से देख लेते हैं क्या कुछ इस नोटिफिकेशन में बताया गया है। तो आइए स्टार्टिंग से देख लेते हैं। यहाँ पे देख लेना, राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा ये नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया है 2 सितंबर 2024। आज ही ये नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज़ किया गया है। स्टार्टिंग से हम यहाँ पे देख लेते हैं, उसके बाद हम एक एक चीज़ों को देखते चलेंगे, जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे देख लेना। परीक्षा R A S, R T S, R P S C 2024-25 के लिए ये निकाली गई है। आयोग द्वारा क्रमिक विभाग के गैर अनुसूचित क्षेत्र हेतु राजस्थान राज्य एवं अधिसन अधीनस्थ सेवाएं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा द्वारा सीधी भर्ती नियम 1999 के अंतर्गत अनुसूचित क्षेत्र हेतु राजस्थान अनुसूचित क्षेत्र अधीनस्थ लिपिक वर्गीय और चतुर्थ श्रेणी सेवा भर्ती सेवा की अन्य शर्तें नियम 2014 के अंतर्गत राजस्थान राज्य एवं अधीनस्थ सेवाएं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2024 के कुल 733 राज्य सेवाएं 346 और अधीनस्थ सेवाएं 387 दोनों को मिलाकर टोटल 700 जो 33 पद है वो यहाँ पे निकाले गए हैं आरएएस के अंदर। तो ये काफ़ी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जो बच्चे आरएएस की तैयारी कर रहे थे या आरएएस की वैकेंसी का वेट कर रहे थे, तो फाइनली अब नोटिफिकेशन रिलीज़ किया जा चुका है। तो आइए वैकेंसी देख लेते हैं, कौन सी किसकी पोस्ट जो है वो कितनी पोस्ट की किसके अंदर निकाली गई है। राजस्थान प्रशासनिक सेवा की बात करें तो 28 पोस्ट निकाली गई है इसके अंदर। राजस्थान पुलिस सेवा की बात करें तो 50 पोस्ट निकाली गई है। राजस्थान लेखा सेवा की बात करें तो 109 पोस्ट है। राजस्थान सहकारी सेवा की 12 पोस्ट है। राजस्थान नियोजन सेवा की 3 पोस्ट है। राजस्थान कारागार सेवा की एक भी पोस्ट नहीं है। राजस्थान उद्योग सेवा की 2 पोस्ट है। राजस्थान राज्य बीमा सेवा की 3 पोस्ट हैं। राजस्थान वाणिज्यिक कर की यहाँ पे 59 पोस्ट है। यहाँ पे वेतनमान भी दिया गया है, पे लेवल दिया गया है, इसको आप देख लेना। हालांकि पे लेवल देखने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिकली इसके अंदर जो सैलरी है वो आपको काफ़ी अच्छी मिलने वाली है। राजस्थान परिवहन सेवा की बात करें तो 2 वैकेंसी है। राजस्थान समेकित बाल विकास सेवा की बात करें तो 13 वैकेंसी। राजस्थान देवस्थान सेवा की बात करें तो कोई वैकेंसी नहीं है। राजस्थान ग्रामीण विकास सेवा की बात करें तो 40 वैकेंसी है। राजस्थान महिला विकास सेवा की बात करें तो एक भी वैकेंसी नहीं है। राजस्थान श्रम कल्याण सेवा की 2 वैकेंसी है। और ऐसे ही हम आगे देख लेते हैं किसकी कितनी यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। तो ये इस हिसाब से राजस्थान खाद्य एवं नागरिक रसद सेवा की सात वैकेंसी हैं और यहाँ पे देख लेना राजस्थान कृषि सेवा की यहाँ पे सोलह वैकेंसी निकाली गई है। तो इस हिसाब से ये जो राजस्थान राज्य सेवाएं की तीन सौ छियालीस पोस्ट निकाली गई है। अब हम देख लेते हैं अधीनस्थ सेवाएं जो तीन सौ सतासी पोस्ट निकाली गई है, कौन सी पोस्ट आई है। तो राजस्थान देवस्थ अधीनस्थ की ग्यारह पोस्ट हैं, राजस्थान राजस्थान देवस्थान की अधीनस्थ की दो पोस्ट है, राजस्थान सहकारिता की इकतालीस पोस्ट है, राजस्थान सहकारिता की दो पोस्ट हैं, राजस्थान तहसीलदार की यहाँ पे एक सौ छियासठ पोस्ट है, राजस्थान तहसीलदार सेवा की यहाँ पे बारह पोस्ट है। वैसे ही यहाँ पे देख लेना आप, राजस्थान समेकित बाल विकास की यहाँ पे चार पोस्ट है, राजस्थान समेकित बाल विकास अधीनस्थ की यहाँ पे कोई पोस्ट नहीं है। ऐसे ही राजस्थान सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता सेवा समाज सामाजिक सुरक्षा अधिकारी की बयालीस पोस्ट हैं। ऐसे ही यहाँ पे जो है सारी जो पोस्टों को है वो डिफाइन किया गया है। उसके बाद हम आगे आ जाएंगे। टोटल सात सौ तैंतीस वैकेंसी के ऊपर जो है ये नोटिफिकेशन निकाला गया है। उसके बाद हम आगे देख लेते हैं क्या कुछ यहाँ पे बताया गया है। नोट में कहा गया है, पहले पॉइंट में कहा गया आवेदक को दिनांक एक एक दो हज़ार पच्चीस को सेवा का कुल कितना अनुभव प्राप्त होगा उसकी गणना कर दिनांक माह की वर्ष की पूर्ति निर्धारित कॉलिंग में अवश्य होगी। खैर ये ज़रूरी नहीं है, जो जो मेन चीज़ है वो हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं और देख लेते हैं। ये शैक्षिक अनिवार्यता देख लेते हैं यहाँ पे, ये रही शैक्षिक अनिवार्यता। इसके अंदर कहा गया must hold a degree or any university in incorporated by act central state legislation India on other education instruction established by act of parliament declare to deemed as university under section three university grants commission act उन्नीस सौ छप्पन recognised by the government of. तो ग्रेजुएशन आपके पास होनी चाहिए, कोई भी ग्रेजुएशन पास इसके अंदर जो है वो अप्लाई कर सकता है। नोट के अंदर बताया गया, पहले पॉइंट पे कहा गया अभ्यर्थी को वांछित शैक्षणिक अर्हता योग्यता, शैक्षणिक योग्यता, अनुभव है, आयु इत्यादि होने पर ऑनलाइन आवेदन करना चाहिए। तो आप पहले से अच्छे से नोटिफिकेशन को रीड कर लेना, अगर आप एलिजिबल हो तो ही इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। आयोग द्वारा अभ्यर्थी को ऑनलाइन आवेदन पत्र की अनुमत संशोधन तिथि ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रोत्साहित करने का विकल्प उपलब्ध होगा। उसके बाद ये कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। शैक्षणिक अर्हता संबंधी प्रावधान की बात करें तो उक्त पदों की अपेक्षित शैक्षणिक अर्हता के अंतिम वर्ष की परीक्षा में सम्मिलित हो चुका या सम्मिलित हो रहा वाला व्यक्ति भी आवेदन कर सकेगा। तो अपीयरिंग वाला यहाँ पे बच्चा जो है वो फॉर्म भर सकता है, अपीयरिंग वाला जो है वो फॉर्म भर सकता है, बट कंडीशन है कि उसे आयोग द्वारा आयोजित मुख्य परीक्षा से पूर्ण शैक्षणिक अर्हता अर्जित सबूत देना होगा। तो जो आपकी मेंस परीक्षा होगी उससे पहले जो है वो आपको प्रूफ देना होगा कि आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुकी है, मतलब अपीयरिंग वाला इसके अंदर फॉर्म डाल सकता है। आयु सीमा की बात करें तो यहाँ पे देख लेना एक एक दो हज़ार पच्चीस को आपकी न्यूनतम आयु इक्कीस वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु चालीस वर्ष होनी चाहिए। इक्कीस से चालीस के बीच में आपकी जो एज है वो होनी चाहिए, तो आप अप्लाई कर पाएंगे। ऐसे ही रिजर्वेशन जो दिया जाता है वो ऐसे ही दिया जाएगा, पाँच साल का इनको दिया जाएगा। ये देख लेना, male candidate belong to SC और एससी Tribes backward class before, ये रिजर्वेशन जैसे दिया जाता है वो वैसे ही राजस्थान की सभी भर्तियों में दिया जाता है। आप देख लेना जिस भी रिजर्वेशन कैटेगरी से हैं आप, तो इसमें कोई ज़्यादा वो वाली बात नहीं है देखने या समझने वाली। उसके बाद हम आगे आ जाएंगे, अन्य विवरण की बात करें तो यहाँ पे देख लेते हैं चयन प्रक्रिया कैसी होगी। तो आइए चयन प्रक्रिया को थोड़ा सा देख लेते हैं। अभ्यर्थियों का चयन प्रतियोगिता परीक्षा एवं साक्षात्कार के माध्यम से किया जाएगा, यानी पहले आपका प्री एग्जाम लिया जाएगा, फिर आपका जो है मेंस एग्जाम लिया जाएगा और फिर आपका जो है इंटरव्यू लिया जाएगा। तीन स्टेजेस में जो है ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद हम देख लेते हैं आवश्यकता पड़ने पर आयोग द्वारा उत्तर पत्रक पुस्तिका के मूल्यांकन की सेलिंग, स्केलिंग, मॉडरेशन, नॉर्मलाइजेशन, अगर ज़रूरत पड़ी तो नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा संबोधित सेवा नियम के सत्रह के अनुसार। ठीक है, परीक्षा का स्थान की बात करें तो परीक्षा की स्थान तिथि के संबंध में यथासंभव सूचित कर दिया जाएगा। तो आपका जो एग्जाम डेट है वो बहुत जल्द निर्धारित कर दिया जाएगा। आप तैयारी मान के चलिएगा नवंबर या फिर दिसंबर में आपका जो है वो प्री ले लिया जाएगा। तो अपनी तैयारी करते रहें और वेट मत कीजिएगा कि एग्जाम डेट आएंगे उसके बाद पढ़ेंगे। बहुत जल्दी आपकी जो एग्जाम डेट है वो आपको देखने को मिलेगी। परीक्षा यो, योजना की बात करें तो प्रारंभिक परीक्षा वस्तुनिष्ठ रूप से ऑनलाइन ऑफलाइन ली जाएगी। प्रारंभिक परीक्षा के सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ प्रकार के होंगे। ऑनलाइन ऑफलाइन कोई भी परीक्षा ली जाएगी। वैसे नॉर्मल सी बात है, ऑफलाइन ही परीक्षा अभी तक ली जाती है और अभी भी ऑफलाइन ही ली जाएगी। और जो प्रारंभिक परीक्षा है, प्री जो एग्जाम है आपका, वो ऑब्जेक्टिव टाइप लिया जाएगा। मुख्य परीक्षा वर्णात्मक रूप से ली जाएगी, आयोग की वेबसाइट पर पृथक रूप से जारी किया जाएगा। मेंस जो है वो ऐसे राइटिंग आपको लिखना होगा। उसके बाद आवेदन की तिथि देख लेते हैं। तो आवेदन की तिथि की बात करें तो 19 सितंबर से जो है आपके फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और 18/10/2024 रात्रि 12 बजे तक। तो आपके 19 सितंबर से लेके 18 अक्टूबर तक जो है वो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। बहुत जल्दी इसका जो है पोर्टल ओपन कर दिया जाएगा। आवेदन की प्रक्रिया ये है, आपको ऑनलाइन, ये आरपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी के थ्रू अपना ऑनलाइन जो फॉर्म है वो डालना पड़ेगा। उसके बाद हम आगे आ जाएंगे और देख लेते हैं क्या कुछ यहाँ पे बताया गया है। ये फ़ीस की बात की गई है, फ़ीस देख लेना। सामान्य आरक्षित पिछड़ा वर्ग ओबीसी, अति पिछड़ा वर्ग क्रीमी लेयर के अभ्यर्थी हैं, इनसे छः सौ रुपये लिए जाएंगे। और आरक्षित वर्ग अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर के इनसे चार सौ रुपये लिए जाएंगे। तो ये देख लेना आप जिस भी कैटेगरी से हैं, इतनी फ़ीस आपकी यहाँ पे लगने वाली है। उसके बाद स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें तो पहले आपका प्री एग्जाम लिया जाएगा, फिर आपका मेंस एग्जाम लिया जाएगा। प्री एग्जाम में आपसे क्या कुछ पूछा जाएगा तो आइए इसको देख लेते हैं। प्री एग्जाम में आपसे ये देख लेना, जनरल नॉलेज और जनरल साइंस दो सब्जेक्ट आपसे पूछे जाएंगे। 200 मार्क्स का ये रहने वाला है और टाइम तीन घंटे का इसके अंदर दिया जाएगा। मेंस एग्जाम की बात करें तो ये मेंस एग्जाम देख लेना, यहाँ पे दिया होगा मेंस एग्जाम का भी।
ये मेंस एग्जाम का यहाँ पे दिया गया है। पेपर वन आपका जनरल स्टडी वन का होगा, पेपर टू आपका जनरल स्टडी सेकंड का होगा, पेपर थ्री आपका जनरल स्टडी थर्ड का होगा, पेपर फोर आपका जनरल हिंदी और और जन, जनरल इंग्लिश का होगा। सभी जो एग्जाम है वो आपके 200-200 मार्क्स के रहने वाले हैं। उसके बाद हम बात करें examination C rule fifteen personality and viva voce, यहाँ पे आपका जो इंटरव्यू है वो भी आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। और हम देख लेते हैं, ये यहाँ पे देख लेना, and viva voce examination which carries hundred marks, तो इंटरव्यू आपका जो है वो हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे लिया जाएगा। आगे देख लेते हैं क्या कुछ यहाँ पे बताया गया है और देख लेते हैं कोई इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है तो। ये थोड़ा सा बेसिक आपको पता ही होगा, राजस्थान की परीक्षा दी है तो पांच गोले आपको दिए जाएंगे, पांचों में से एक गोला आपको भरना अनिवार्य है। उसके बाद देख लेते हैं क्या कुछ इसके अंदर है, तो नहीं है तो रहने देते हैं। तो ये नोटिफिकेशन यहाँ पे ओवर हो गया है, तो ये वैकेंसी आप देख लेना, मैं ऊपर भी बता चुका हूँ। यहाँ पे आप आराम से देख सकते हैं किसके अंदर कितनी वैकेंसी निकली है। राजस्थान प्रशासनिक सेवा की अट्ठाईस वैकेंसी है, तो आराम से देख लेना, बैठ के पढ़ लेना इस नोटिफिकेशन को। कुछ भी समझना है तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना, आपकी जो प्रॉब्लम है, डाउट है, वो दूर कर दिया जाएगा। बहुत जल्द इसका जो एग्ज़ाम डेट है वो आपको देखने को मिलेगी। इसकी तैयारी में आप बहुत जल्द लग जाइएगा। अगर आपको कोई भी हेल्प चाहिए एग्ज़ाम से रिलेटेड, क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड, देन आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। आपकी जो हेल्प है वो डेफिनेटली की जाएगी। और पॉसिबल हुआ तो इसकी एक जो राजस्थान जीके की जो क्लास है वो हम शुरू कर देंगे, क्योंकि जो आरएएस का एग्ज़ाम है उसके अंदर राजस्थान जीके का काफ़ी वेटेज रहता है। लगभग पचास साठ के नियर बाय जो क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं, क्योंकि डेढ़ सौ में से पचास क्वेश्चन जीके जीएस का आएगा तो बच्चा यहीं से कवर कर लेता है अपनी जो कट ऑफ होता है। और कट ऑफ इसकी नब्बे पचानवे के आसपास रहती है, यही इसकी प्रीवियस कट ऑफ रही थी। बाकी मैं एक कट ऑफ पे भी वीडियो बना दूंगा, इसकी प्रीवियस ईयर कट ऑफ क्या रही थी। तो आप अपनी तैयारी करते रहें, लगातार तैयारी करते रहें। और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को टैप कर लीजिएगा ताकि समय पर आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे। यूट्यूब पर अगर आप हमें फॉलो करते हैं तो प्लीज़ हमारा टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे डॉक्यूमेंट, सारी पीडीएफ वहीं पर जो है वो प्रोवाइड करवाई जाती है। इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।